हेलो गाइस, हम पढ़ेंगे डेली Currentaffairs सुबह आठ बजे, ठीक है। तो अब हम अपने चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। और हमारा डेली ये क्वेश्चन पाँच मिनट का होगा और पाँच मिनट के सेशन में हमको दस क्वेश्चन वो भी अच्छे से कवर करने हैं जो हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो हम अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं ब्राज़ील में जानलेवा फंगस कैंडिडा आरिस करके एक पहला मामला आया है, ठीक है। इस पर क्या हो रहा है, इस पर दवाएँ बेअसर हैं, इस पर दवाएँ असर नहीं कर रही हैं, ठीक है ना। क्या इससे मौत हो सकती है? तो जी हाँ, इससे एक मौत भी हो सकती है हर इंसान। तो ये सबसे पहले मामला कहाँ पे आया था, सबसे पहले आया कहाँ थे, ये हमारे क्वेश्चन में पूछेगा पेपर में कि सबसे पहले आया कहाँ पे था, तो ये जापान पे आया था, ठीक है। कब आया था? 2009 में। और ये क्या चीज़ है, इसमें क्या होता है, मारी मरीज जो होते हैं ना, तो और मरीजों के बीच में, स्वास्थ्यकर्मियों के बीच में तेज़ी से फैल रहा है, मतलब ये कम्युनिकेबल डिसीज़ है, ठीक है ना। तो इसका सबसे पहले मामला तो जान गए हम कि जापान में आया था, फिर ठीक है ना। और इसके बाद फिर मामला इसका जो आया था ब्रिटेन में आया था, 2013 में आया था, ठीक है ना। और अमेरिका में इसके मामले 2016 में आए थे। ये हम लोगों को याद रखना क्वेश्चन में, ठीक है। और, और इस पर हम जैसे देखते हैं कि जो फंगस होते हैं नॉर्मल फंगस, तो ये नॉर्मल से कहीं ज़्यादा ये इफ़ेक्टिव है, जो कि हमारे बॉडी पे ज़्यादा दिक्कत पैदा कर रहा है, ठीक है। और ये हमको ये चीज़ ध्यान रखना है। और इस पर कोई एंटी फंगस कोई दवा इस पर असर नहीं कर रही है, जो कि हम नेक्स्ट स्लाइड में अपने देखेंगे, ठीक है। और अगली स्लाइड पर देखेंगे, देखिए इस पर आम एंटी फंगल दवाओं का भी असर नहीं है, ठीक है ना। इस फंगल पर, इस फंगस पर आम एंटी फंगल ड्रग्स का असर नहीं होता है, इसलिए संक्रमण होने के इलाज करना मुश्किल हो जाता है, ठीक है ना। और ये ब्लड के ज़रिए घाव करता है और कान में संक्रमण फैलता है, ये मेन चीज़ है। ये कहाँ पे संक्रमण करता है? कान पे संक्रमण फैलाता है। और अब सामने आई जांच रिपोर्ट के मुताबिक यह नाक और यूरिन के सैंपल में भी आया था। ज़्यादा खतरा हॉस्पिटल में भर्ती नाजुक हालत वाले मरीजों को, ये सबसे मेन चीज़ है यहाँ पे जो कि देखने लायक है, ठीक है। और इसके साथ नेक्स्ट हम देखेंगे बजरंग पुनिया, बजरंग पुनिया और बजरंग पुनिया, एलावेनिल और वलारिवन, इनको जो है ना, इनको sport person, person of the year का अवार्ड मिला है, ठीक है ना। तो हम याद रखेंगे। और बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित है? तो बजरंग पुनिया अपने फ्री स्टाइल रेसलिंग से संबंधित है, ठीक है ना। और वो इलावेनिल ये किससे है? शूटिंग से संबंधित है, ठीक है ना। तो याद रखेंगे हम ये चीज़ें। और हमारा अगला क्वेश्चन ये है, जो रामानुजन प्राइज, प्राइज 2020 किसे मिला है? तो ये कैरोलिना को मिला है। किसे मिला है? कैरोलिना को। ये कहाँ की हैं? ब्राज़ील की हैं। कहाँ की हैं? ब्राज़ील की। ये आपको याद रखना है क्वेश्चन में। और ब्राज़ील के बारे में तो हम जान अगला हमारा क्वेश्चन है रोमानिया। रोमानिया पीएम के जो, रोमानिया के जो पीएम हैं लुडोविक ऑर्बन, इन्होंने रिज़ाइन मार दिया है। क्या कर दिया है? रिज़ाइन कर दिया है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हमको याद रख लेना है। हमें रोमानिया का कैपिटल याद रखना है। तो रोमानिया की कैपिटल क्या है? रोमानिया की कैपिटल है बुखारेस्ट और करेंसी क्या है? लेउ। कौन सी है? लेउ। और ये कहाँ, किस कॉन्टिनेंट में आता है? तो यूरोपियन कॉन्टिनेंट में आता है। ये आपको याद रख लेना है। ये मिडिल इनकम वाला कंट्री है, ठीक है ना। और इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाया जाता है? तो ये ग्यारह तारीख को मनाया जाता है, ग्यारह दिसंबर को, ठीक है ना। ये हमको याद रखना क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है I O C gives Olympic status to break dancing, ठीक है ना। The international international Olympic committee जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, जिसका हेडक्वार्टर है लुशाने, स्विट्जरलैंड में, ठीक है ना। और स्विट्जरलैंड की कैपिटल क्या है? स्विट्जरलैंड की कैपिटल बर्न है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन हम देख लेंगे। और नेक्स्ट हमारी स्लाइड में हम देखेंगे अगला क्वेश्चन। तो देखेंगे हम national centre for Divyang empowerment inaugurated in Telangana, ठीक है। तो the union minister of state home affairs G Kishan Reddy has inaugurated the national centre for Divyang empowerment, ठीक है ना। तो उन्होंने इनाग्रेट किया है, ठीक है। और हम अगला देखेंगे, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ये स्टेट से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Sonu Sood tops fifty Asian celebrities in the world list, ठीक है ना। टॉप फिफ्टी में इन्होंने जगह बनाया है, ठीक है ना। Indian actor Sonu Sood has top the first of its kind fifteen Asian celebrities in the world twenty twenty list, ठीक है ना। तो पब्लिश कौन किया है? यूके बेस्ड, ठीक है ना। तो याद रखेंगे, हम क्वेश्चन पूछेंगे। और सोनू सूद ने एक ऐप लॉन्च किया था, ठीक है ना। तो वो ऐप का आपको नाम कमेंट बॉक्स पे देना है, ठीक है ना। और इसी के साथ अगला क्वेश्चन हमारा, union minister Nitin Gadkari inaugurated Koilwar bridge in Bihar, ठीक है ना। कोइलवार ब्रिज कहाँ पे है? तो इनॉग्रेट किया गया है तो वो बिहार पे किया गया है, ठीक है ना। और कि, और किसने किया है? तो हमारे यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने किया है, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन हमारे जो हैं N T P C, banking, railway, S S C, C G L सभी एग्ज़ामों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इन्हें आप ध्यान में रखिएगा। और अगला हमारा क्वेश्चन है A D B project G D P of India at minus eight percent in twenty twenty. तो ए डी बी ने फाइनली अपना उन्होंने वो दिया है, तो हमारी जो ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होगी? माइनस एट परसेंट होगी, ठीक है ना। क्या होगी? माइनस एट परसेंट। और ए डी बी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ए डी बी का हेडक्वार्टर है मंडलुयोंग में, और ये कहाँ पे है? फिलीपींस में, ठीक है ना। और, और इसके जो प्रेसिडेंट कौन है? एम अस्कावा, ये कौन है? जापानी है। और अभी हाल ही में हमारे अशोक लवासा जी भी ए डी बी के सदस्य चुने गए हैं, मेंबर, ठीक है ना। ये क्वेश्चन याद रखेंगे। और ये कब बना था? ये नाइनटीन दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में बना था, ठीक है ना। कब बना था? नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में बना था।
और अगला क्वेश्चन है, पार्थिव पटेल रिटायर। तो पार्थिव पटेल अभी हाल ही में एक क्रिकेटर जो हैं संन्यास लिए हैं और इन्होंने अपना सबसे पहला मैच कहाँ पे खेला था? इन्होंने अपना सबसे पहला मैच इंग्लैंड के खिलाफ खेला था और कितने उम्र में? सत्रह साल की उम्र में, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन याद रखेंगे हम। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना दोनों ने संन्यास लिया था, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है, स्टोक्स के पिता जो बेन स्टोक्स हैं, जो कि इंग्लैंड के प्लेयर हैं, उनके पिता का देहांत हो गया है और उनके पिता जो कि रग्बी प्लेयर रह चुके हैं, तो ठीक है। और हमको ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि वो इनके पिता हैं, बट इसलिए इम्पोर्टेंट क्योंकि वो एक।